हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की नई वीडियो हमने आप लोगों के लिए इसलिए बनाई है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग में पढ़ते हैं और उन सभी के एग्जाम्स की डेट शीट आ चुकी है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी से ही कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर हमारे जो ऑनलाइन एग्जाम होंगे या आगे जो भविष्य में और भी स्टूडेंट्स जो थर्ड सेमेस्टर में पढ़ेंगे, चाहे वो फर्स्ट सेमेस्टर में भी या सेकंड सेमेस्टर में या अभी जो एनरोल भी नहीं हुए, आप आगे कभी ना कभी थर्ड सेमेस्टर में आओगे और आप लोगों को एग्जाम ज़रूर देना पड़ेगा। तो आज की ये class number 1 है। जैसा कि आपने वीडियो का थंबनेल देखा, इसके अंदर आप लोगों के हम कंप्लीट सिलेबस के डिस्कशन के बारे में बात करेंगे कि आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या नहीं पढ़ना, क्या-क्या यूनिट है। हालांकि मार्केट में अब जो इसकी बुक है वो सेमेस्टर वाली आप लोगों के लिए पूरी ईयर की तरह ही मिल रही है जैसे कि पहले मिलती थी, बट now जो जो आप लोगों को सिलेबस पढ़ना है, अच्छे तरीके से पढ़ना है, उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और आप लोगों के लिए जो क्लासेस है, आप लोगों की जो पॉल साइंस की क्लासेस है वो हमारी ओर से स्टार्ट कर दी गई है। आज इसकी सबसे पहली वीडियो है आप सभी के लिए हिस्ट्री की। हम लोगों ने अब तक 2 क्लासेस लगा चुकी है और उसमें आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिला है और मैं आशा करता हूँ इसी प्रकार से आप Political science की वीडियो की सीरीज़ को भी बहुत पसंद करेंगे और इन वीडियोस को अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करेंगे। अगर आप लोगों ने अब तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स को ज्वाइन नहीं किया है तो आप उन ग्रुप्स को ज्वाइन भी करेंगे, चैनल्स को भी ज्वाइन करेंगे और साथ ही साथ अगर आपका कोई भी डाउट होगा तो आप हमसे अपने डाउट्स को भी शेयर कर सकते हैं। Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बाकी आप इन सो स्टूडेंट्स अगर आप लोगों के कोई भी डाउट है तो आप इस तरीके से हमसे इस नंबर पे कांटेक्ट करके अपने जो भी डाउट्स हैं आप अपने डाउट्स भी क्लियर करा सकते हैं और इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। सबसे पहली बात आप लोगों को यहाँ पर समझना है कि भाई ये मेन कोर्स है, जिन स्टूडेंट्स ने अपने पॉलिटिकल और हिस्ट्री मेन सब्जेक्ट लिए थे तो उनकी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, एजुकेशन की भी जल्दी हो जाएगी। बुक का नाम आप लोगों के लिए क्या है, तुलनात्मक शासन और राजनीति। तुलनात्मक शासन और राजनीति यानी कंपैरेटिव पॉलिटिक्स। इसमें आप लोगों के लिए 6 यूनिट्स हैं। 6 यूनिट का मतलब 6 पार्ट ही नहीं है, ये चैप्टर जो है बहुत बड़े-बड़े हैं और इसके अंदर बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं। बहुत अलग-अलग क्वेश्चन है और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो आपकी यूनिट्स में नहीं है बट वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर मैं इसकी पेजेस की बात करूं तो अगर आप देखेंगे इसकी पेजेस की तो सिर्फ आपके जो SOL की ओर से स्टडी मटेरियल दिया गया है उसके अंदर सिर्फ सिक्सटी, सिक्सटी नाइन पेजेस ही हैं, सिर्फ 69 पेजेस ही हैं और ये 69 काफ़ी कम है। आप लोगों के लिए ये नहीं समझ लेना इसमें कि भाई बहुत छोटी बुक है, ये बहुत मोटी बुक है आप लोगों के लिए और इसमें बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में आते हैं। नाउ यहाँ पर मैं आप सभी के सामने इस टॉपिक्स को थोड़ा सा जूम करूँगा।
यहाँ देखिए, सबसे पहली बात, सबसे पहला लेसन आप लोगों के लिए क्या है कि भाई पहले इन दो लेसन से दो क्वेश्चन तो आपके आने से एग्जाम में 110% फिक्स है। अभी आप एग्जाम हो सके ऑनलाइन दे रहे हो, पर आने वाले समय में ऑफलाइन भी एग्जाम दोगे। मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोग अगर ऑफलाइन एग्जाम देते हो तो आप लोगों के लिए 10 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आप लोगों को 10 में से आपको 5 करने होते हैं। अगर आप ऑनलाइन एग्जाम देते हो तो 6 क्वेश्चन आते हैं, इन 6 में से आपको 4 करने होते हैं। अगर आप ऑफलाइन एग्जाम दे रहे होते हैं तो इन 10 में से आपका लास्ट क्वेश्चन जो होता है वो शॉर्ट नोट का आता है। और हमने ऑनलाइन क्लास के अंदर हमने जो शॉर्ट नोट है आपके ये बहुत ही कम देखे। ऑनलाइन जो क्लासेस है इसके अंदर आप लोगों के लिए ऑनलाइन जो आपके एग्जाम होते हैं 6 क्वेश्चन में से मोस्टली ये लॉन्ग क्वेश्चन ही पूछते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन नहीं पूछते। तो भाई अभी आप लोगों को उसी हिसाब से तैयारी करनी है। अगर आप लोगों के ऑनलाइन एग्जाम हो रहे हैं इस कोविड के दौर में तो आप लोगों को शॉर्ट क्वेश्चन कम से कम प्रिपेयर करने या ना करने, आपको लॉन्ग क्वेश्चन ही प्रिपेयर करने। लेकिन अगर आप ऑफलाइन एग्जाम देंगे तो आपके शॉर्ट क्वेश्चन भी आते हैं, तो आपको शॉर्ट क्वेश्चन भी प्रिपेयर करने पड़ेंगे। सबसे फर्स्ट यूनिट का नाम है तुलनात्मक राजनीति, विश्लेषण की प्रकृति और विस्तार। तो इसके अंदर आप सबसे पहले तुलनात्मक राजनीति क्या है, तुलनात्मक राजनीति का क्या अर्थ है, इसका विश्लेषण करना, इसकी प्रकृति क्या रहती है, और साथ साथ इसकी जो भी विशेषताएं या विविध इसके विषय हैं। तुलनात्मक जब भी हम अध्ययन करते हैं शासन का तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किन किन बातों का ध्यान नहीं रखना चाहिए। दूसरी बात, तुलनात्मक शासन में सत्तावादी और लोकतांत्रिक, इन दोनों में क्या अंतर होता है, इसके बारे में आप लोगों को पढ़ना है। और ये यूनिट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा रिपीटेड यही क्वेश्चन आता है, इस पूरी यूनिट के नाम से ही बन जाता है। अगला, संसदीय और अध्यक्षीय व्यवस्था, यूएस और यूके। एक क्वेश्चन यहाँ से भी आप अपने पेपर में अभी से ही लिख लो कि एक पक्का आएगा। आप, आप सभी को पता है कि हमारे यहाँ पर जो संसदीय व्यवस्था है वो हमने कहाँ से ली है, यूके से ली है, है ना। और अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली जो होती है कार्यपालिका की, वो यूएस यानी अमेरिका में होती है। तो इसके बारे में, इससे हमारा कितना डिफरेंस है, इसके बारे में आपसे एग्जाम में पूछा जाता है और ये क्वेश्चन भी बार बार आपसे रिपीटेड होता है। आप लास्ट ईयर में जो आप लोगों का, क्योंकि अब तो 2022 आ गया और इस साल अब तक सेमेस्टर का कोई भी एग्जाम नहीं हुआ है, पिछले सेमेस्टर जो 2021 में ही हुए थे थर्ड सेमेस्टर का ऑनलाइन एग्जाम या असाइनमेंट भी हुए थे, तो उसके अंदर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर से एक क्वेश्चन पक्का बना था। नाउ यहाँ पर अगली बात करेंगे फर्स्ट पास्ट द पोस्ट, यानी आप सबको पता है दो चुनाव प्रणाली होती है हमारे भारत के अंदर। पहला सर्वाधिक मत के आधार पर जीत की प्रणाली, जिसे हम फर्स्ट पास्ट द पोस्ट, ये आपने इलेवेंथ क्लास में भी इस प्रणाली का नाम सुना होगा, अगर आपने नहीं सुना तो आप इलेवेंथ क्लास की बुक में पढ़ेंगे, आपको दिख जाएगा। और दूसरा होता है आपका अनुपातिक प्रणाली। अनुपातिक प्रणाली का मतलब एक एकल संक्रमणीय प्रणाली होती है जिसका चुनाव हमारे देश में राष्ट्रपति पद के लिए किया जाता है और अमेरिका में नॉर्मल इलेक्शंस के लिए भी।
इसके अलावा कुछ प्रणाली चुनाव की ऐसी भी है जो मिश्रित प्रणाली यानी मिक्स है, उसके अंदर हम दोनों लक्षण देखते हैं, फर्स्ट पास्ट दी पोस्ट प्रणाली की भी और अनुपातिक प्रणाली। तो आप लोगों को यही दिख गया होगा, या तो आपसे एग्जाम में इसके बारे में विस्तृतली पूछ लिया जाएगा विस्तार से, या फिर आपसे इसके बारे में, या फिर आपसे इसके बारे में भी पूछा जा सकता है। उसके गुण और दोष पूछे जा सकते हैं, कौन सी व्यवस्था किससे अच्छी है आप कैसे कह सकते हैं, आपके तर्क पूछे जा सकते हैं, तो इस तरीके से। इसके साथ साथ दलीय व्यवस्था, तो भाई भारत की दलीय व्यवस्था आपसे पूछी जाएगी। तो आपको पता है कि पहला इलेक्शन फरवरी उन्नीस सौ बावन में हुआ था, क्लास ट्वेल्थ में आप लोगों ने पढ़ा है। ये फरवरी उन्नीस सौ बावन से फरवरी 67 का इलेक्शन जो है इसे पहला दल यानी एक दल के प्रभुत्व का दौर कहा जाता है। इसके बाद में विपक्ष मजबूत होता है, दो दलीय व्यवस्था हमारे इलेक्शन में 67 से बाद से लेकर 67 के बाद से लेकर 77 तक दो दल यहाँ पर हमें दिखते हैं, आप लोगों को ध्यान रखना है। और इसके बाद में आगे हम बात करें 77 से लेकर 89 तक, तो 77 से जो 80 है यहाँ तक तो गठबंधन की सरकार रहेगी। और फिर 81 से जो इलेक्शन हुआ है उससे 89 तक राजीव गांधी की मृत्यु तक हम, यानी मृत्यु तो वैसे बाद में होती है 91 में, लेकिन 89 तक जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री रहते हैं तब तक हमें क्या दिखता है, तब तक हमें एक चीज़ दिखती है क्लियरली कि भैया इस जगह पर फिर कांग्रेस बहुमत में आ जाती है। और 1989 से लेकर मई 2014 तक, मई 2014 तक हमें एक चीज़ दिखता है कि भैया कि भाई गठबंधन की सरकारें रहती है, लेकिन मई 2014 में बीजेपी पार्टी को बहुमत मिलता है और 2019 में भी मिलता है। तो हमें दलीय व्यवस्था के बारे में, भारत की दलीय व्यवस्था के बारे में पढ़ना है और इसका कंपैरिजन भी आप लोगों को बीच-बीच में देखने को मिलेगा। इसके बाद में अगला है राज्य की प्रकृति पर समकालीन विचार, यानी आज के जो लोग हैं, यानी आज की जो विचारक है, समकालीन विचार, तो आप लोगों को समकालीन विचार पता होना चाहिए। आप लोगों ने एग्जाम फर्स्ट सेमेस्टर में अगर ऑफलाइन दिए होंगे तो आप लोगों को पता होगा मार्क्सवाद, ऑनलाइन में दिए होंगे तो आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास में उदारवाद, उदारवाद आप लोगों को ये ज़रूर आपने पढ़ा होगा उदारवाद। इसके बाद में गांधीवाद, गांधीवाद, इसके बाद में आप लोगों ने पढ़ा होगा समाजवाद। तो समाजवाद वैसे इससे प्रेरित होता है। तो ये कुछ राज्य द्वारा ही स्वीकृत आज की समकालीन विचारधारा है और इनके अनुसार राज्य की क्या प्रकृति है इसके बारे में पूछा जाता है। कई बार उदारवादी राज्य के स्वरूप आपसे पूछे जाएंगे। तो ये, ये सिमिलरली टॉपिक आप लोग देखेंगे, ऑनर्स के स्टूडेंट्स भी आप लोग देखेंगे, ऑनर्स में भी सिमिलर, सिमिलरली ये टॉपिक आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे और ऑनर्स, ऑनर्स वाले स्टूडेंट्स को भी सिमिलरली ये पढ़ना है। तो आप लोग ये मत सोचना कि सर जब ये वीडियो बना रहे हैं तो ये प्रोग्राम वालों के लिए या ऑनर्स वालों के लिए, आप अपने से टॉपिक्स को देखिए। आपके टॉपिक अगर मैच खाते हैं तो प्रोग्राम वाले बच्चे ऑनर्स का भी पढ़ सकते हैं और ऑनर्स वाले बच्चे प्रोग्राम का भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि जो आपको प्रोफेसर क्लास के अंदर पढ़ाने भी आते हैं तो ऐसा नहीं होता कि वो प्रोग्राम के प्रोफेसर होते हैं, वो ऑनर्स के प्रोफेसर होते हैं। आपकी बुक के जो टॉपिक है वो उसके हैं, आपको बस ये देखना है कि वो पर्टिकुलर टॉपिक आपको पढ़ना है ना, तो भाई सीधी सी बात है, सेम आंसर आप लोगों का रहेगा। हालांकि ऑनर्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनके मार्क्स की वेटेज अलग होती है, उन्हें SOL के अंदर आपको पता है कोई प्रैक्टिकल नहीं होता, हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता है। ये प्रोग्राम के स्टूडेंट्स के लिए और ये ऑनर्स के स्टूडेंट्स के लिए। प्रोग्राम के स्टूडेंट्स को पास होने के लिए पूरे छत्तीस नंबर लाने, साढ़े पैंतीस भी नहीं, पैंतीस भी हैं तो भी फेल है। इस साल ओपन बुक एग्जामिनेशन जो हुए थे उसमें बहुत सारे बच्चे जिन्हें चौंतीस पैंतीस देके फेल किया गया है, तो इनकी पासिंग कैटेगरी ये है। इसके अलावा ऑनर्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी जो पासिंग कैटेगरी होती है वो फोर्टी मार्क्स की होती है। हालांकि आप लोग ये कह सकते हो कि ऑनर्स वाले बच्चों को मेहनत थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ती है, टॉपिक सेम है तो सेम आंसर भी लिखोगे, मार्क्स की वही परसेंटेज वैल्यू अगर आप निकालते हो तो भी आप लोगों को ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिखेगा। तो मैं तो यही कहूँ आप लोगों को, और मेरी तरफ से आप लोगों के लिए सिंपली सिंपली वे में यही सजेशन है कि टॉपिक सेम है तो आप पढ़ाई शुरू कर दीजिए, क्योंकि अब आप सबको पता है कि सब चीज़ नॉर्मलाइज हो रही है। इस बार अगर आपका ऑनलाइन भी हो गया तो अगली बार धीरे धीरे ऑफलाइन होगा, और ऑफलाइन होगा तो आप लोग बहुत बुरी तरीके से फंस जाओगे। अगर आप लोगों की अच्छी तैयारी नहीं होगी तो आप एग्जाम में फेल भी हो सकते हो, और हम लोगों को फेल नहीं होना, हम लोगों को अच्छे मार्क्स गेन करने और आगे आगे आप लोगों के जो भी टारगेट है, चाहे वो आईएएस बनने का है, चाहे आप आगे प्रोफेसर बनना चाहते हो कॉलेज में एमए करोगे आप उसके लिए, या मास्टर्स, बीए वाले बच्चे तो एमए ही करेंगे, ठीक है, या फिर आप अपने सीजीएल वगैरह का एग्जाम देना चाहते हो, तो सब में मेन्स में आपको आंसर राइटिंग आनी चाहिए, चाहे आप हिंदी लैंग्वेज में करिए, इंग्लिश लैंग्वेज में करिए। ये एबिलिटी जो है वो ऑनर्स के या प्रोग्राम से इसके लेने से नहीं आते। कॉलेज में आप कितना अच्छा उत्तर लिख सकते हो, कितनी अच्छी किताबें पढ़ सकते हो, कितना अच्छा आप दिमाग यूज़ कर सकते हो, ये इस पे ही डिपेंड करता है। बहुत सारे बच्चे मेंस में इसीलिए रह जाते हैं क्योंकि उन्होंने ग्रेजुएशन को बहुत लाइटली लिया होता है। तो लाइटली ना ले ग्रेजुएशन को, अच्छे तरीके से आप अपने एग्जाम्स की तैयारी करें। आप हमारे वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब भी करें, क्योंकि ये हमारे आपके स्क्रीन पर कॉन्टैक्ट नंबर शो हो रहा है। और अगर आप लोगों का कोई भी डाउट आता है तो आप हमसे डाउट भी क्लियर करा सकते हैं, इस नंबर को सेव कर सकते हैं, अपनी क्वेरीज को शेयर कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम्स ग्रुप्स को ज्वाइन नहीं किया, दो ग्रुप्स के लिंक है, मैं आपको बता दूं, आप मास्टर्स के स्टूडेंट्स के लिए भी, क्योंकि हमारे क्लास में सिर्फ आपको बीए में नहीं पढ़ाया जाएगा, एमए के भी जो स्टूडेंट आप बनेंगे तो उसके लिए भी, और आने वाले टाइम पर हमारे चैनल के माध्यम से आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की भी तैयारी करवाई जाएगी, क्योंकि धीरे धीरे जैसे जैसे हमारा चैनल ग्रो करेगा हम और भी फैसिलिटीज़ आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। इसके साथ साथ दो चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है कि जो ग्रुप होगा वो SOL solution के नाम से दो होगा, ठीक है। एक होगा डिस्कशन ग्रुप है और दूसरा ग्रुप आप लोगों के लिए है जिसमें सिर्फ मैं ही मैसेज शेयर कर सकता हूँ, उसको बोलते हैं चैनल, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। दोनों को ज्वाइन करिए, हमारे साथ जुड़िए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए गाइस, जय हिंद, जय भारत।